चौदह फरवरी को जब ये समाचार आए कि चालीस सीआरपीएफ के जवान उस आत्मघाती हमले में मारे गए थे पुलवामा में, तो उस दिन से लेकर 26 को जब आपने इस इस पूरी एक्टिविटी को अंजाम दिया, कैसे प्रिपेयर किया एयरफोर्स ने अपने आप को?
दो तीन चीज़ें गौर करने लायक हैं कि एक तो ये बड़ा वेल प्लान्ड ऑपरेशन था 26 का, नंबर एक। नंबर दो, ये प्लान करते वक्त भी उसमें इतनी सीक्रेसी और इतना वो रखा गया कि सरप्राइज जो एलिमेंट था वो गार्ड पे थे, उनको पता था हम कुछ करेंगे, लेकिन स्टिल सरप्राइज जो एलिमेंट है वो अचीव किया गया। वो भी किया गया क्योंकि हमने जो जो भी कार्रवाई की, जो भी किया, जो प्लानिंग की, वो बड़ी सीक्रेसी बड़े तरीके से की। और तीसरा जो एक्चुअल एग्जीक्यूशन हुआ बिल्कुल क्लॉकवर्क की तरह गया वो।
तो ये ऑपरेशन को प्लान करने में कठिनाइयाँ जिस जहाँ से आई, वो ऐसे क्या मुद्दे रहे?
सीक्रेसी रखना बहुत ज़रूरी था। बड़े कम लोगों को पता था कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। नीड टू नो बेसिस जिसको बोलते हैं। पूरे हेडक्वार्टर में अगर आपको मैं बताऊं तो आप ये भी चार या पांच लोगों को पता था कि हाँ भाई क्या हो रहा है, इतना टाइट था। दूसरा, जो जो भी हम कर रहे थे वो कोई ना कोई ऑल्टरनेट एक्सक्यूज़ था। जैसे कि अब जैसे किसी एयरफोर्स स्टेशन में, एक एयरफोर्स स्टेशन ले लीजिए कोई भी आप, उसमें तैयारी हो रही है। अब जो तैयारी हो रही है उसमें विजिबल रहता है कि हाँ भाई एक्टिविटी बढ़ गई है, फ्लाइंग हो रही है, कुछ प्रैक्टिस हो रही है, कुछ लोडिंग हो रही है, ये तो उसको हमने क्या किया कि इंस्पेक्शन का नाम दे दिया था कि ये हमारी ऑपरेशनल रेडीनेस इंस्पेक्शन है, इसलिए हो रहा है ये सब। तीसरी चीज़ जो सबसे बड़ी चीज़ थी, हम लोगों ने जो नॉर्मल एक्टिविटी है वो करते रहे हम। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ आपको, उस समय ये वायु शक्ति चल रही थी, उसके बाद एरो इंडिया हुआ। अच्छा, जो डेट और टाइम है वो भी इन पे डिपेंड किया। अब एरो इंडिया हुआ तो एयर इंडिया नॉर्मल चलता रहा। चीफ तो थे हमारे, गए वहाँ पर तीन चार दिन वहाँ बिता के आए, मैं इधर संभालता रहा, तो सारी एक्टिविटी नॉर्मल चलती रही। अब आप देखिए उसके पहले भी एक दो दिन पहले वॉर मेमोरियल आपका इनॉग्रेट हुआ, फ्लाई पास्ट वगैरह हुआ सब कुछ। और तो और पच्चीस की रात को हमारा बैंक्वेट भी हुआ जो फेयरवेल था। तो जो हमारी नॉर्मल एक्टिविटी है वो चलती रही।
26 को जो aerial action Indian air force ने किया, उससे उससे क्या टेकअवेज रहे?
एक तो टेकअवे ये हुआ कि हाँ भाई आपने लेवल जो बढ़ा दिया है, जो एयरफोर्स का यूज़ किया है, जो आपने उससे ज़्यादा जो अंदर जाके कार्रवाई की है, मैसेज बहुत क्लियर है कि अभी कॉस्ट जो है आपकी, जो कार्रवाई कर रहे हो आप टेररिज्म की, उसकी कॉस्ट बढ़ गई है भाई, नंबर एक। नंबर दो, अब हमारी जो पेशेंस है वो ख़त्म हो गई है। नंबर तीन, जो अब आपने देखा होगा पाकिस्तान न्यूक्लियर सेबर रैटलिंग उसको बोलते हैं, करता रहता है। तो हाँ। कोई भी you know कि हाँ भाई हम न्यूक्लियर, वो जब भी ऐसे ही स्टेटमेंट शुरू हो जाती हैं कि हमारे पास न्यूक्लियर वेपन है, हम न्यूक्लियर ये वेपन है, तो तीसरा वो ब्लफ भी कॉल ऑफ हो गया। जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, जो बाकी दुनिया में जो कार्रवाई करते हैं, अमेरिका जैसे कार्रवाई करती रहती है, तो उधर क्या है कि एयरफोर्स का यूज़ करते रहते हैं वो, क्योंकि स्टैंड ऑफ वेपन से दूर से मार करते हैं। और वहाँ क्या है कि जब बूट्स ऑन ग्राउंड जाते हैं, जैसे एक्चुअल आर्मी जाती है अगर बूट्स ऑन ग्राउंड, तो उसको इन्वेड इन्वेजन समझा जाता है, उसको एस्केलेटरी समझा जाता है कि आप हमारे घर में घुस गए भाई।
हम्म।
हमारे यहाँ उल्टा है। इस मौके के बाद अब देखिए आप यूज़ करने के बाद भी एस्केलेशन जो है वो कंट्रोल हो सका। ऐसा नहीं है कि यहाँ भी एयरफोर्स को यूज़ करते ही एस्केलेटरी हो गया और सीधी लड़ाई लग, लग, लग गई।
बिल्कुल। 26 को सर जब ये ऑपरेशन को अंजाम दिया गया था, उस समय किस तरह का माहौल था?
हमको पता था कि हमने कार्रवाई की है, वो करेंगे, तो हमको उसके लिए रेडीनेस रखनी है। अब हमने रेडीनेस इसलिए पहले नहीं की कि हमारी वो पूरी टैक्टिकल सरप्राइज सब कुछ निकल जाता, तो हमने तैयारी सब कर ली थी। अब मोमेंट जो वो एक्चुअली डिक्लेयर होने से पहले थ्री थर्टी जब पहला बॉम्ब गिरा, इन्फॉर्मेशन जानी शुरू हो गई कि हाँ भाई अभी तैयार हो जाओ, गार्ड ऊपर कर लो।
हम्म। हम्म।
तो हमारे तो लिए तो शुरुआत थी वो। उसके बाद फिर हमारी वो कार्रवाई शुरू हुई, जैसे बॉक्सिंग मैच में होता है कि हाँ भाई you know different different कार्रवाई थी कि हाँ भाई अलर्ट स्टेटस उसको मेंटेन करना, उसको देखते देखते अलर्ट रहना कि हाँ भाई क्या होगा उस तरफ से, अगर कुछ होता है तो उसका जवाब देना, जैसे सत्ताईस को हुआ था।
तो जो उनकी जो कार्रवाई हुई 27 की सुबह को, तो ये माहौल कैसा था?
हाँ जी, हाँ जी।
मतलब हम तो जब बाहर से उसको देख रहे थे तो हम तो बस उसको फॉग ऑफ वॉर ही कह सकते थे, क्योंकि हर किस्म की खबरें आ रही थी लेकिन कुछ कुछ क्लियर नहीं था।
हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म। जब एक्चुअल लड़ाई या एक्चुअल स्कर्मिश या एक्चुअल इंगेजमेंट जो भी आप बोलें उसको होता है, तो उसमें इतने सारे जहाज़ होते हैं कि फॉग ऑफ वॉर हमेशा हो ही जाता है। अब इसमें आप देख लीजिए, जैसे आपने बोला, अब सेकंड इसमें एस्पेक्ट देखिए कि अब उन्होंने जो जहाज़ नाइन नाइन थर्टी के करीब जो उनके उड़ने शुरू हुए, छः छः बेसिस से उनके जहाज़ उड़ने शुरू हुए। हमको पता था, अब एक्स था हमारा, हमको पता था, मुरी, जैकोबाबाद, ये छः छः जहाज़ छः प्लेसेस से एयरक्राफ्ट एयरबोर्न हुए। अब ऐसा है कि कई बार जैसे बॉक्सिंग में होता है, पहले वो स्पारिंग करते हैं जैसे इधर उधर, अब ये नहीं पता कि कब वो पंच मारेगा। तो इन्होंने भी जहाज़ उड़ने शुरू हुए, इन्होंने भी दो तीन पैकेज बनाए। ओके, अब तीसरी चीज़ ये है कि अब इस एरियल वॉरफेयर में पीस टाइम में आप 10 किलोमीटर तक आ सकते हैं बॉर्डर के, what ever L O C या आई बी या जो भी है, नॉर्मल है। 10 किलोमीटर के आप आगे आएंगे, आप स्टिल अपनी तरफ हैं, बट अलार्म जरा बढ़ जाता है।
बिल्कुल।
अब आप आई बी क्रॉस करेंगे तो, तो आपने फिर इंकर्शन किया, then the other country is fully free to respond, correct.
respond.
अब इसमें जब ये इनका शुरू हुआ बिल्डअप, हमारे भी जहाज पांच जहाज पांच बेसेस से जहाज एयरबोर्न हुए, ओ आर पीज एयरबोर्न हुई। हमारे पहले ही जहाज एयर हवा में भी थे, वैक्स भी था और ओ आर पीज भी थी डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे। <coughs> तो इनके अबाउट चौबीस प्लस माइनस जितने भी जहाज थे, एग्जैक्ट नंबर वो तो जरूरत नहीं, उन्होंने एक दो पैकेज ऊपर नीचे रखे एज अ डिकॉय, एक मेन पैकेज रखा, वो सब रखा। जब इन्होंने अपनी साइड से ही स्टैंड ऑफ वेपन जो है, जैसे इन्होंने H two H four use किए और आर ई के यूज़ किए, जो स्टैंड ऑफ वेपन है दूर से फेंके, तो जब वो वेपन आए then it's a act of hostility.
जब पाकिस्तान की कार्रवाई 27 फरवरी को हुई तो भारतीय सेना का एक इन्फेंट्री ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स टारगेट किया गया, तो भारत के पास ग्राउंड्स थे कि वो पाकिस्तान की तरफ रिटेलिएट कर सकता था।
Indian air force के पास था, उसकी कैपेबिलिटी भी थी।
तो भारत ने रिटेलिएट क्यों नहीं किया?
ये डिसीजन पॉलिटिकल डिसीजन है, ये Indian air force का डिसीजन नहीं है। पूरी तैयारी थी और Indian air force ही नहीं, पूरे डिफेंस सर्विसेज, जैसे मैंने बोला, हमने सिस्टर सर्विसेज पूरे सबको पता था कि हाँ भाई ये है, एंड सब तैयार थे, सब तैयार थे, पूरी तैयारी थी।
ओके।
तो एस्केलेशन अगर डिसाइड होता या ज़रूरत होती तो एस्केलेशन हो सकता था, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो क्या ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकली इसे कहा गया कि अब इसे डी एस्केलेट करना चाहिए?
मेरे पे, पे स्केल से थोड़ा बियॉन्ड है, <laughs> इसमें मैं कमेंट नहीं करना चाहूँगा। हमारा वो प्रोसेस है, हर एक नेशन का होता है, so that high level decision they are taken. हाँ
India की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं था to the attack on the brigade headquarter.
हाँ, मतलब ऑफेंसिव रिस्पॉन्स नहीं था डायरेक्टली
हम्म।
मिलिटरली दिस थिंग। वो किसको टारगेट करेंगे? वो पब्लिक को टारगेट करते हैं या पब्लिक टारगेट जो हैं उनको करते हैं, हमारे पावर स्टेशन या ये वो, तब तो सीधी एस्केलेटरी में आप बिल्कुल ही ऊपर चढ़ गए, मतलब अब तो वॉर सिचुएशन आ गई, करेक्ट? तो आप क्या लोगे सेकंड बेस्ट मिलिट्री टारगेट?
प्रधानमंत्री की तरफ से इस पे कई टिप्पणियां हुई थी, तो क्या भारतीय वायुसेना को किसी तरह का कोई प्रेशर था कि कैसा भी वेदर हो उसमें इस ऑपरेशन को अंजाम देना ही है किसी भी कीमत पर?
कोई प्रेशर नहीं था मतलब किसी का, किसी का। हमने पूरे पंद्रह चौदह दिन, सोलह दिन का वेदर पूरा रखा हुआ था हमारे पास कि ये विंडो है, ये विंडो, हमारे पास दो विंडो थी, तो हमने ये विंडो चूज़ की बिकॉज ऑफ फैक्टर्स लाइक कि इवेंट्स क्या क्या चल रही हैं। अब ऐसा है कि क्लाउड्स भी ड्रिफ्ट होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। हमारी बदकिस्मती थी कि वो जो एरिया था वो क्लाउड कवरिंग के अंदर आ गया, तो जो इलेक्ट्रो ऑप्टिकल जो सेंसर्स हैं वो करेक्ट पिक्चर नहीं ले पाए। तो अगर क्लाउडिंग ना होती तो मे बी सैटेलाइट पिक्चर से जो तबाही हुई थी या जो भी व्हीकल शेकल्स आती है वो काफ़ी एक्टिविटी होती है वहाँ पर, वो सब दिखाई दे जाता।
भारतीय वायुसेना के पास गरुड़ कमांडोज नाम का एक बल है जो अभिनंदन, wing commander abhinandan का विमान जब सीमा के उस पार गिरा तो ऐसे मिशंस को अंजाम दे के इन पायलट्स को वापस लेके आने के लिए ही बना हुआ ये दल है। उस दिन ये दल को डिप्लॉय क्यों नहीं किया गया?
Now in this case all this was thought of and but the things happened so fast. अब ये सर्कमस्टेंशियल है, वो पैराशूट उतरते ही उनका आ, पाकिस्तानी विलेजर्स के साथ कांटेक्ट हुआ और सब्सिक्वेंटली आर्मी के साथ कांटेक्ट हुआ और वो he was taken away and whole thing started appearing in social media. So वो जो एक्टिवेशन का जो टाइम था वो हो ही नहीं पाया, उससे पहले ही ऐसे ऐसा होता है। There can be situations where he is uh, safe and he is somewhere and now he is able to contact, वो सब भी, पर इस वाले में ऐसा था।
ऐसी कोई चीज़ है जो आप अलग से या बेहतर तरीके से करते हैं?
हमने जो इसके बाद जो है हमारी पूरी डीब्रीफ हुई है और हमने पूरी टू डू लिस्ट बनाई है कि इसको किस तरह से बेटर कर सकते हैं और क्या कैपेबिलिटी इंप्रूव कर सकते हैं, क्या डेफिनेटली। तो वो सारे लेसन्स लर्न जो हैं वो कंपाइल किए गए हैं एंड उनमें एक्शन हो रहा है, मतलब उसको इम्प्रूव करने के। जैसे हमसे गलती हुई वो हेलीकॉप्टर के इंसिडेंट की, फॉग ऑफ वॉर में हो जाता है, वो पूरा एरिया उसी में लड़ाई चल रही थी पूरी, तो उसमें हमने काफ़ी करेक्टिव एक्शन लिया है। उसमें प्रोसीजरल लैप्सेस थे, ह्यूमन लैप्सेस थे, तो जो ह्यूमन लैप्सेस हैं उनको I mean if you make a mistake you have to have a rap on the knuckle.
अगर हम बालाकोट के संदर्भ में भारतीय वायुसेना की सेहत की बात करें तो प्रोक्योरमेंट के मामले हो, एक्विजिशंस के मामले हो, सप्लाई के मामले हो, भारतीय वायुसेना की सेहत अभी किस तरह आप देखते हैं?
So one is technology, second is better avionic, third is radar and weapon systems, fourth is networking, fifth is support aircraft. तो ये हमको पहले भी पता था, लेकिन एज जैसा मैंने बोला कि ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, तो इसमें भी यही लेसन्स आए हैं कि जो ये क्षमता हमारे पास है लेकिन और बढ़ाने की ज़रूरत है इसको।